फिर से आप लोगों का स्वागत है आज जो हमारा टोपिक है टोपिक है हरियाना स्टेट वोड ओफ टेकनिकल एजुकेशन से रिलेटिड हरियाना स्टेट वोड ओफ टेकनिकल एजुकेशन ने न्यू नोटेस अपना वेबसाइट पे भेज दिया है एक्जाम से रिलेटिड है कि जैसे आपका section A जो existing मतलब जो आपका existing pattern है और जो revise pattern जो आपकी बार आएगा वो ये है आपका pattern this one तो इस side है आपका revise pattern ये है आपका पुराना वाला pattern तो इसमें attempt 10 question करने होते थे out of 10 each question 1 marks का होता था आपका मतलब 10 into 1 10 marks का ये question आते थे हर एक question 1 marks का होता था अपकी बार भी 10 question आने है 10 ही attempt करने है हर एक question 1 marks का है तो 10 marks के ही ये question है बट ये mcq type आएंगे multiple choice question आएंगे आपके इसके बाद हम आगे चलते हैं तो इसके बाद आगे चलते हैं तो हमें section B मिलता है section B के अंदर आपको previous जो previous pattern था उसमें 10 questions attempt करने होते थे आपको और 10 ही question मिलते थे each question 1 marks का होता था मतलब 10 into 1 तो ये 10 marks के आते थे बट अपकी बार ये हर एक question 2 marks का हो जायागा 10 question होंगे तो 2 into 10 20 marks तो 20 plus 10 30 marks का आपका यहां पे है आपका exam pattern इसके बाद हम बात करें section number C की तो section number C का previous आपको 12 question attempt करने थे out of 15 अब आपको 10 question attempt करने है out of 15 तो board ने as per corona को देखते हुए concession आपको अच्छा दिया है और यही major marks यहीं है 60 marks आपका focus यहीं होना चाहिए 60 marks यहां पे हैं आपके आपको 15 में से सिर्फ और सिर्फ 10 questions attempt करने है हर एक question 6 marks का है तो यह आपके question है 60 marks के ठीक है यहां पे आपके कितने questions हैं यहां पे आपके करने होते थे 12 questions करने होते थे out of 15 15 में से 12 questions करने होते थे और हर एक question 5 marks का होता था तो यह होते थे 60 marks के तो यहाँ पे आप अच्छे marks गेन कर सकते हैं क्योंकि concession भी अच्छा है आपको only और only आपको सिर्फ और सिर्फ 10 questions attempt करने हैं out of 15 out of 15 15 में से 15 में से सिर्फ 10 questions attempt करने हैं अब हम बात करते हैं section number D की और इधर भी section number D की इधर आपको 10 marks का 1 question है और 1 question attempt करना out of 3 यह देखिए यहाँ भी आपको concession काफी अभी यहाँ पे भी आपको जो छूट दी गई है काफी अच्छी दी गई है यह तीन में से सिर्फ 1 question attempt करना है मतलब हर एक आपको भी पता है कि जो 10 marks का question होता है वो ratio के इसाब से आपका आएगा कि जह 2-3 chapter में से 1 दे दिया फिर 2-3 में से 1 दे दिया तो आप देखिए 3 question आपको दिये होंगे और 1 question attempt करना है आपको अपना मन पसंद का तो easily attempt कर सकते हैं आपने अगर आपने अच्छे से पढ़ाई करिए easily attempt कर सकते हैं तो 10 into 1 तो आपका 10 marks का paper आपका यहां से आएगा 10 into 1 तो जो board नया pattern लेके आया काफी अच्छा pattern है आप easily attempt कर सकते हैं अपने exam को और आपके exams के लिए हमारे channel की तरफ से best of luck बच्चो अच्छे से पढ़ाई करो और देखिए हमारा channel time to time आपको ह हमेशा update जो करा है वो right update किया है हमारे channel ने आज से लगबग लगबग 25 दिन पहले या एक महीने पहले आपको update करके बता दिया था कि final year के exam होंगे क्योंकि उनके ना होने के chances बहुत कम हैं तो उसी तरीके से final year के exam आपके हो रहे हैं जो भी student इस channel को follow किया है आज तक उसको का दूसरी बात mechanical engineering के students को अभी भी निराश होने की जुरुरत नहीं है हमारे channel के माद्यम से वो handwritten notes हमारे अपने handwritten notes हैं वो आप ले सकते हैं उसमें easily three to four days में आप passing marks का अराम से कर सकते हैं क्योंकि easy notes हैं जैसे आपको एक subject पढ़ने के अंदर book में से अगर एक week लगेगा तो ए अपने यूट्यूब के channel के जो अभी ये वीडियो बनेगा इसके description box में मैं अपना WhatsApp नंबर दे दूँगा आप अपना मेरे को WhatsApp कीजिए अपना नाम की सर मेरा ये name है और मुझे mechanical engineering के final year के इस subject की notes की जुरुरत है तो मैं आपको demo notes तुरंत प्रोवाइड कर वाँगा उस subject के आप देखना अगर आपको demo notes easy लगते हैं और आपको लगता है जैसा सर ने बताया कि वाई एक week में मेरे दो से तीन subject easily त्यार हो जाएंगे तो आगे further conversation कर लेंगे कि आगे के notes आपको किस तरीके से available होंगे इस video से related कोई भी query हो तो आप comment box में comment जरूर करिएगा मैं हर comment का reply द कर दिख़ी North